Welcome to Shreeji food मैं हूँ मनीषा ठक्कर। आज हम घर में ही मिल जाने वाली सामग्री से बच्चों का बहुत ही मनपसंद Pizza बनाएँगे और इसे बनाने के लिए आपको oven, कढ़ाई, तवा किसी की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम ये मिनी Pizza डायरेक्ट अपम मेकर में बनाएँगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो Pizza को हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप गेहूँ का बारीक आटा लिया है। अब जो आटा हमने लिया है उसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। फिर इसमें मोयन के लिए दो बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे। आप यहाँ पर देसी घी या घर का बना हुआ घी ले सकते हैं और घी के बदले चाहो तो बटर भी ले सकते हो। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर जो मोयन की क्वांटिटी है वो थोड़ी ज़्यादा रखनी है, तो इस तरह से आप इसे चेक करें। ये आटा अच्छी तरह से ऐसे बाइंड होना चाहिए। जब इस तरह से घी और नमक आटे के साथ मिक्स हो जाए, उसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाए और इसका टाइट आटा लगाकर रेडी कर ले। हमें आटे को सॉफ्ट नहीं रखना है, उस बात का आप खास ध्यान रखें। अब बाकी का जो सूखा आटा है वो हम इसी तरह से आटे को मसलते हुए इसमें मिक्स कर लेंगे और आटा मिक्स हो जाए उसके बाद भी हमें आटे को अराउंड दो से तीन मिनट तक मसलना है ताकि ये अच्छी तरह से चिकना हो जाए। अब हम आटे को ढककर साइड में रख देंगे। अब Pizza का स्टफिंग बनाने के लिए एक कटोरी में बारीक कटा हुआ कैप्सिकम और बीज निकालकर कट किया हुआ टमाटर लेंगे। आप चाहे तो इसमें बारीक कटा हुआ प्याज भी ऐड कर सकते हैं। अब जो टमाटर और कैप्सिकम हमने लिया है उसमें मसाले करेंगे। तो सबसे पहले इसमें थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डालें, फिर चुटकी भर नमक डालना है। इसी के साथ एक बड़ा चम्मच Pizza सॉस डालेंगे। अगर आप Pizza सॉस घर पर बनाना चाहते हैं तो उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर की है। फिर दो बड़े चम्मच इसमें टोमेटो सॉस या फिर टोमेटो केचप डालें और इसका भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है। फिर थोड़े चिली फ्लेक्स और थोड़ा Pizza सीजनिंग डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। तो स्टफिंग को साइड में रख दे और जो आटा हमने लगा कर रखा था उसे अच्छी तरह से मसल लेना है। फिर उसमें से बड़ा लोया बनाकर उसे बेल लेना है। तो इसमें से जो रोटी हम बेलते हैं वो ज़्यादा पतली भी नहीं और मोटी भी नहीं, वैसी रखनी है। इस तरह से हम रोटी बेल दे। उसके बाद जो इस तरह का राउंड कुकी कटर आता है उसकी मदद से हम इसे कट कर लेंगे। आप चाहे तो कटोरी से या ग्लास से भी इसे कट कर सकते हैं। इस तरह से छोटी पूरी हम कट कर ले। फिर कांटे की मदद से इसकी आगे की साइड और पीछे की साइड दोनों साइड हम इससे निशान लगा देंगे ताकि ये अंदर भी अच्छी तरह से पक जाए। तो इस तरह से मैंने दोनों साइड इसके ऊपर निशान लगा दिए हैं। अब बताया उस तरह से ये Pizza हम अपम मेकर में बनाने वाले हैं। तो अपम मेकर को धीमी आंच पर गर्म करने के लिए रखें। फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा घी लगा दे। आप चाहे तो बटर भी यूज कर सकते हैं। और इसे हल्के हाथ से थोड़ा दबा दे ताकि इसका कटोरी जैसा शेप आ जाए।
अब इसे धीमी आंच पर एक मिनट के लिए पकने देना है और तब तक इसकी ऊपर की साइड भी हम थोड़ा थोड़ा घी लगा देंगे। अब जो स्टफिंग हमने बनाया है वो एक चम्मच जितना इसमें रखेंगे। स्टफिंग रख दे, उसके बाद इसके ऊपर हम चीज़ डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने मोजरेला चीज़ लिया है। अगर आपके पास मोजरेला चीज़ नहीं है तो आप प्रोसेस चीज़ भी ले सकते हैं और चीज़ की क्वांटिटी आप पसंद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब अपम मेकर को डायरेक्ट गैस के ऊपर नहीं रखना है तो कोई तवा ले ले और तवे के ऊपर ये अपम मेकर रखना है। फिर इसके ऊपर ढक्कन रखें और इसे धीमी आंच पर अराउंड पाँच से सात मिनट तक पकने दे। तो इसे मैंने अराउंड सात मिनट तक पका लिया है और आप देख सकते हैं Pizza का बेस भी अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गया है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और फिर से इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा चीज़ डालेंगे। कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप दोबारा से चीज़ नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। फिर इसके ऊपर थोड़ा चिली फ्लेक्स, ओरेगानो और Pizza सीजनिंग डालेंगे। जो Pizza हमने बनाया है वो पीछे की साइड भी इस तरह से एकदम गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी पक जाना चाहिए। तो इसे हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये हमारा एकदम हेल्दी और घर में ही मिल जाने वाली सामग्री से बनाया हुआ Pizza बनकर रेडी है। तो आप भी इस तरह से इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। ये ऊपर से ये एकदम क्रिस्पी और खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।